Hello everyone, welcome back to my channel Easy Learning with Himaal. So this is lecture 3 of your English course for the students who will be giving board exams next year. Yes, so guys हम शुरू कर रहे हैं हम आपका लॉस्ट स्प्रिंग चैप्टर। लेक्चर 1 में मैंने आपको the last lesson chapter पढ़ा दिया था, लेक्चर 2 में मैंने आपको पोएम करवाई थी my mother at sixty six। अब हम फ्लेमिंगो बुक का सेकंड चैप्टर करते हैं लॉस्ट स्प्रिंग। पुराने वाले चैप्टर्स देखने हैं तो प्लेलिस्ट बन चुकी है इंग्लिश कोर्स की, प्लेलिस्ट क्लिक करो, आपको वहां पे लेक्चर 1 लेक्चर 2 दोनों मिल जाएंगे। और अगर आपको नोट्स चाहिए, डाउट्स पूछने हैं, मुझसे इंटरैक्ट करना है, सो आप मेरी सोशल मीडिया पे कनेक्ट कर सकते हो। You can join my Telegram group, Insta पे फॉलो कर सकते हो, डीएम करके डाउट्स पूछ सकते हो, ईमेल आईडी पे डाउट्स पूछ सकते हो, और इनके लिंक्स भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए। तो लेक्चर 3 शुरू करते हैं लॉस्ट स्प्रिंग से। तो लॉस्ट स्प्रिंग एक्चुअली क्या है, दो पार्ट्स का बना हुआ है, दो स्टोरीज हैं इस चैप्टर में। तो इस वाले वीडियो में हम पार्ट 1 करेंगे, एक स्टोरी कंप्लीट कर लेंगे और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको दूसरी स्टोरी करवा दूंगा। और सिंस आपने बोर्ड एग्जाम्स देने हैं, अब एमसीक्यूज इंक्लूड हो गए हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस इंक्लूड हो गए हैं पेपर में, सो अब 10 मिनट्स की समरी करने से आप अच्छे मार्क्स स्कोर नहीं कर सकते, आपको डिटेलिंग में चैप्टर पता होना चाहिए। इसीलिए इस कोर्स में मैं हर चैप्टर हर पोएम की लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन आपको करवाने वाला हूँ। तो सबसे पहले अगर हम चैप्टर के टाइटल की बात करें, lost spring. Basically spring season क्या होता है? स्प्रिंग सीजन सबसे हैपनिंग सीजन होता है। स्प्रिंग सीजन में, ठीक है, मौसम भी अच्छा होता है, क्लाइमेट अच्छा होता है, हवा चलती है, नए नए जो फ्लावर्स हैं वो ग्रो करते हैं, नए नए प्लांट्स ग्रो करते हैं। तो उसी तरीके से एक पर्सन की लाइफ में जो सबसे बेस्ट टाइम होता है वो उसका चाइल्डहुड होता है। तो यहाँ पे जो स्प्रिंग है ये चाइल्डहुड की बात की गई है। और लॉस्ट क्यों बोला गया? बिकॉज ड्यू टू पावर्टी। हमारी कंट्री में और ऑल ओवर द वर्ल्ड गरीबी की वजह से काफ़ी बच्चे ऐसे होते हैं जो अपना चाइल्डहुड एंजॉय नहीं कर पाते, उनका जो चाइल्डहुड बिल्कुल वेस्ट चला जाता है। तो बेसिकली यहाँ पे वही पावर्टी के बारे में बात करने वाले हैं हम, ठीक है, स्पेशली जो छोटे बच्चे फेस करते हैं, तभी इस चैप्टर का नाम है लॉस्ट स्प्रिंग। और फर्स्ट स्टोरी हम पढ़ेंगे हमारे बॉय साहिब की। So he is a rag picker, ठीक है, तभी आपका इस स्टोरी का नाम है sometimes I find a rupee in the garbage. Rag pickers वो होते हैं, आपने देखा होगा कुछ लोग, कुछ लोगों को बड़े बड़ी बोरी लेके, बड़े बड़े प्लास्टिक के बैग्स लेके सड़क के किनारे घूम रहे होते हैं, जहाँ पे कूड़ा होता है वहाँ घूम रहे होते हैं, छोटे छोटे बच्चे घूम रहे होते हैं कि कूड़े में से उनको कुछ यूजफुल मिल जाए उनके लाइवलीहुड के लिए, ठीक है, कभी कोई कॉइन मिल जाए, कोई पैसे मिल जाए, या कोई भी ऐसी यूज़फुल चीज़ जो वो अपने लिए यूज़ कर सकें या आगे जाके बेच सके, तो दैट इज़ रैग पिकिंग, ठीक है, कूड़े में से यूज़फुल सामान ढूंढना, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट. और ये जो स्टोरी है it is written by Anis Jung. So start करते हैं। Why do you do this? I ask Sahib when I encounter every morning scrounging from gold in the garbage dumps of my neighborhood. So यहाँ पे जो हमारी नरेटर है वो ये कह रही हैं कि मैं साहिब से हर दिन साहिब से मिलती थी, हर दिन साहिब को देखती थी। He scrounging for gold. Scrounging for gold मत, स्क्राउंजिंग का मतलब होता है बहुत ज़्यादा ध्यान से डेडिकेटेडली कुछ सर्च करना। और गोल्ड क्यों बोला गया है? मतलब यहाँ पे गोल्ड एक्चुअल में सोना नहीं है, गोल्ड सिर्फ ये समझाने के लिए बोला गया कि वो इस तरह से चीज़ें ढूंढता था गार्बेज से एज if उसको वहाँ पे कोई गोल्ड की चीज़ मिलने वाली है। मतलब यहाँ पे gold refers to some coin और अ टेन रुपी नोट और सम यूजफुल थिंग्स जो गार्बेज में इंक्लूड हैं, जो वो आगे यूज़ कर सकता है, जिसको सेल आउट कर सकता है। तो वो कहती है कि उसने पूछा साहिब से कि तुम ये रोज़ क्यों करते हो, क्योंकि उसके नेबरहुड में रहता था साहिब और वो रोज़ देखती थी हमारी नरेटर की कूड़े के ढेर में मतलब कुछ कुछ ढूंढ रहा है as if he searching for some gold. Sahib left his home long ago, set amidst the green fields of Dhaka. Dhaka is the capital of Bangladesh. His home is not even a distant memory. तो बेसिकली जो साहिब है वो आपका माइग्रेंट है, ठीक है। जो साहिब है वो बांग्लादेश से आया है, ढाका से आया है। बहुत टाइम पहले उसकी फैमिली यहाँ पे आके सेटल हो गई थी। There were many storms that swept their fields and homes, his mother tells him. That's why they left looking for gold in the big cities where he lives now. तो बेसिकली क्या होता है, वहाँ पे ढाका में स्टॉर्म आया था, उनकी सारी जो एग्रीकल्चरल लैंड था, जो सारी फील्ड्स थी वो डिस्ट्रॉय हो गई थी। तो अब वो यहाँ पे सेटल होने आ गए थे बहुत साल पहले, ठीक है, सीमापुरी में। ये जो स्टोरी है सीमापुरी की है, Seemapuri is a place in Delhi. तो ये स्टोरी उसकी उसकी मदर ने बताई है, ठीक है। और उसको भी याद है कि पहले वो ढाका रहते थे, ठीक है, वहाँ पे उनकी सारी क्रॉप्स वगैरह डिस्ट्रॉय हो गई थी और अब वो रैग पिकिंग करने they are staying in India. I have nothing else to do, he mutters looking away, ठीक है। तो वो उसको बोलता है कि मेरे पास और कुछ करने को है ही नहीं। साहिब बोलता है नरेटर को, मेरे पास और कुछ करने को है नहीं। ही मटर्स अवे, मटर्स होता है कि इतने फास्ट बोल देना कि दूसरे वाले को अच्छे से समझ भी ना आए, ठीक है, दूसरे इंसान को अच्छे से समझ भी ना आए, बहुत ही फास्ट और लो वॉइस में कोई चीज़ बोलना। Go to school, I say glibly, realizing immediately how hollow the advice must sound. तो वो बिना सोचे समझे, ग्लिबली होता है जब आप विदाउट पेइंग अटेंशन बहुत क्विकली कोई चीज़ बोल देते हो, तो बोलती थी गो टू स्कूल, और उसको बाद में रियलाइज होता है कि मैंने इसको क्या बोल दिया। जिसके पास मतलब खाने के लिए भी कुछ नहीं है, जो कूड़े में चीज़ें ढूंढ रहा है, जिसकी फैमिली इतनी ज़्यादा पुअर कंडीशन में है, वो स्कूल कैसे जा सकता है। There is no school in my neighbourhood, when they build one I will go. तो साहिब बहुत इनोसेंट है, छोटा बच्चा है, तो वो सिंपली कहता है कि मेरे नेबरहुड में तो कोई स्कूल ही नहीं है, हाँ अगर कोई स्कूल खुलेगा तो मैं ज़रूर जाऊँगा। If I start a school will you come, I ask half jokingly. तो ये थोड़ा सा नरेटर की तरफ से भी गलत था कि वो थोड़ा सा कॉमेडी क्रिएट करती है, उसका हल्का सा मजाक टाइप सा उड़ाती है कि यार अगर मैं स्कूल स्टार्ट करूँगी कि तो क्या मेरे स्कूल में आओगे, तो थोड़ा सा वो जोक क्रिएट करती है, ठीक है। आगे क्या होता है, yes he says smiling broadly, और वो तो खुश हो जाता है, ठीक है, वो तो ऐसे ही बोल रही होती है नॉर्मली, बट वो बहुत स्माइल करता है, स्माइलिंग ब्रॉडली बोलता है येस मैं ज़रूर आऊँगा। A few days later I see him running up to me, is your school ready. अब देखो उस नरेटर ने तो ऐसे मजाक में बोला था, बट अब ये चीज़ साहिब को याद रहती है, तो कुछ दिन बाद वो साहिब, वो छोटा बच्चा वापस से भाग के नरेटर के पास आता है, पूछता है कि क्या तुम्हारा स्कूल रेडी हो गया, because is very innocent. It takes longer to build a school, I say, embarrassed at having made a promise that was not meant. तो अब नरेटर को एम्बेरसमेंट होती है कि मैंने एक ऐसा प्रॉमिस कर दिया जो कभी पूरा नहीं हो सकता, ठीक है। Obviously she can't create a school, ठीक है। तो वो एम्बेरस फील करती है और उसको सिंपली बोल देती है कि इतनी जल्दी स्कूल नहीं बनता है, टाइम लगता है स्कूल बनने में। But promises like mine abound in every corner of his bleak world, ठीक है। बट ये जो मैंने प्रोमिसेस किए हैं, वो कह रही है उसी तरीके से काफ़ी ऐसे प्रोमिसेस हैं जो टूट जाते हैं, उसके लिए बहुत नॉर्मल है, ठीक है। उसके लिए बिल्कुल नॉर्मल है कि उसके जो जितने भी कोई प्रोमिसेस उसके साथ करेगा वो टूट जाएंगे, because उसका वर्ल्ड है, ठीक है, that is very very shattered. After months of knowing him, I ask his name. Sahib Alam, he announces. He does not know what it means. If he knew its meaning, Lord of the universe, he would have a hard time believing it. तो कहती मैं काफ़ी टाइम से साहिब को जानती हूँ, तो एक दिन नरेटर उससे पूछ लेते हैं कि अब तुम्हारा नाम क्या है, तो साहिब रिप्लाई करता है मेरा नाम है साहिब आलम। और साहिब आलम वर्ड का मतलब होता है लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स। तो वो सोचती है यार कि कैसी कंडीशंस में रह रहा है और उसका जो नाम है वो कितना ग्रेट है, लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स। तो कहती है कि अगर साहिब को कभी पता चलेगा कि मेरे नाम का ये मतलब है तो कभी वो बिलीव नहीं करेगा। It is very hard to believe, क्योंकि जो उसका नाम का मतलब है और उसकी लाइफ है वो टोटली ऑपोजिट है। Unaware of what his name represents, he roams the street with his friends, an army of barefoot boys who appear like morning birds and disappear at noon. तो बेसिकली वो बता रही है कि साहिब की एक पूरी आर्मी है, मतलब एक गैंग है उन बच्चों का जो बेयर फुट बॉयज, जिनके पास कोई भी चप्पल, कोई भी, अ, शूज़ नहीं है, जो नंगे पैर इधर उधर घूमते रहते हैं और सुबह से लेके दोपहर तक जब तक धूप नहीं आती, they are searching for, uh, something in the garbage. Over the months I have come to recognise each one of them. और वो कह रही है अब कुछ महीनों के बाद मैं हर एक एक बच्चे को रिकॉग्नाइज कर पाती हूँ। Why aren't you wearing chappals? I ask one. My mother did not bring them down from the shelf, he answers simply. तो वो उनके ग्रुप में से किसी एक बच्चे से पूछती है कि यार तुमने चप्पल्स क्यों नहीं पहनी है, तो बोलता है वो चप्पल्स मेरी ऊपर शेल्फ में पड़ी है और my mom is not giving it. तो maybe he is making an excuse, या हो सकता है वो जो स्लिपर्स हों उसकी मम्मी ने संभाल के रखी हो कि कभी कोई स्पेशल ओकेजन होगा तब पहनने के लिए, या वो उसकी मम्मी भी उसको जस्ट झूठ बोल रही हो कि उनके पास स्लिपर्स नहीं है, तो वो कोई भी रीज़न हो सकता है। Even if she did not, even if she did, he will throw them off, adds another who is wearing shoes that do not match. तो एक और बॉय उसके साथ खड़ा होता है, उसका फ्रेंड होता है, बोलता है अगर वो उसको दे भी देंगी तब भी ये नहीं पहनेगा, ये फेंक देगा। और उस बच्चे ने खुद मिसमैच शूज़ पहने होते हैं। मिसमैच मतलब लेफ्ट में कोई अलग शूज़, राइट में कोई अलग शूज़, जो उसको कहीं से मिल गए हो या कहीं पड़े मिले हो या उसने गार्बेज से ही उठाए हों। When I comment on it, he shuffles his feet and says nothing. I want shoes, says a third boy who has never owned a pair all his life. तो वो कहती है कि जब मैं ये कमेंट कर रही थी उसके शूज़ पे तो उसको थोड़ी शर्म आती, साहिब को, तो अपने जो पैर हैं वो शफल करने लगता है। शफल मतलब इधर उधर, ठीक है, थोड़ा सा आ, मतलब आ, शर्म आ रही है तो अपने पैर वो छुपाने की कोशिश करने लगता है। और उसके बाद एक और बच्चा वहाँ पे खड़ा होता है, वो बोलता है मुझे भी एक शूज़ चाहिए। मतलब उसके लिए एक ड्रीम है कि काश मेरे पास भी शूज़ हो, बिकॉज उसने अपनी लाइफ टाइम में कभी भी शूज़ नहीं पहना है। Traveling across the country, I've seen children walking barefoot in cities on village roads. It is not lack of money, but a tradition to stay barefoot is one explanation. तो कह रहे हैं कि नरेटर कह रही है कि मैंने पूरी कंट्री में कितने लोग देखे हैं, कितने छोटे छोटे बच्चे देखे हैं जो बेयरफुट चल रहे होते हैं। तो वो कहती है ज़रूरी नहीं है कि यही रीज़न है कि उनके पास मनी नहीं है, अगर कोई फैमिली थोड़ा बहुत अफोर्ड भी कर पा रही है तब भी वो नहीं पहन रहे हैं क्योंकि एक ट्रेडिशन बन गया है। ठीक है, रैग पिकर्स का एक ट्रेडिशन है कि वो रैग पिकिंग करते हैं विदाउट वेयरिंग एनी शूज़ और चप्पल और anything. I wonder if this is only an excuse to explaining away a perpetual state of poverty. तो वो कहती है कि मैं वंडर हूँ, मतलब मैं सरप्राइज हूँ, ठीक है, क्या यही एक एक्सक्यूज है ये एक्सप्लेन करने के लिए, क्या एक्सप्लेन करने के लिए, परपेचुअल स्टेट ऑफ पावर्टी, मतलब एक ऐसी कंडीशन पावर्टी की जो नेवर एंडिंग है, ठीक है, जिसकी कोई होप नहीं है कि वो कभी भी खत्म होगी। I remember a story from a man from Udupi once told me. तो अब वो एक स्टोरी याद करी कि साहिब को देख के उसको एक स्टोरी याद आती है। As a young boy he would go to school past an old temple where his father was a priest. तो एक स्टोरी, अ, याद कर रही है कि एक ब-, लड़का था, जब वो छोटा था तो उसके जो फादर थे वो प्रीस्ट थे और वो टेम्पल के पास एक स्कूल था, वहाँ पे वो जाता था। He would stop briefly at the temple and pray for a pair of shoes. 30 years later, I visited his town and the temple, which was now drowned in an air of desolation. तो वो बताती है कि वो हमेशा जब उस मंदिर से गुजरता था वो प्रे करता था कि मुझे शूज़ चाहिए। तो 30 years later, ठीक है, जो हमारी एनिस जंग है वो वहाँ पे विजिट करती हैं। In the backyards where lived the new priest, there were red and white plastic chairs. A young boy dressed in a grey uniform, wearing socks and shoes, arrived painting and threw his school bag on a folding bed. Looking at the boy, I remember the prayer another boy had made to the goddess when he finally got a pair of shoes. तो वो याद कर रही है कि, अ, वो एक बच्चे को देखती है जब वो वापस वहाँ पे जाती है कि वो वेल ड्रेस्ड होता है, यूनिफॉर्म होता है, यूनिफॉर्म पहनी होती है, उसे प्रॉपर शूज़ पहने होते हैं। तो अब उसको उस ब-, बॉय की स्टोरी याद आ जाती है जो हमेशा प्रे करता था भगवान से कि मुझे एक शूज़ मिल जाए, और जब उसको एक्चुअल में शूज़ मिले तो उसने कितना खुश हुआ था, उसने कितना थैंक्स किया था भगवान को। Let me never lose them. और जब उसको वो शूज़ फाइनली मिल गए तो उसने भगवान को बोला था कि, अ, आई एम प्रेइंग कि मैं कभी भी इसको लूज़ ना करूँ। The goddess had granted his prayer. Young boys like son of priest now wore shoes, but many others, uh, like the rag pickers in my neighborhood remain shoeless. तो कह रही है जो यंग बॉयज हैं, जो प्रीस्ट के बच्चे हैं, ठीक है, अब वो उनके पास भी शूज़ है। पहले पहले उनके पास भी शूज़ नहीं होते थे, बट आजकल प्रीस्ट के बच्चों के पास शूज़ हैं। बट अभी भी जो रैग पिकर्स हैं, जैसे साहिब हैं जो मेरे घर के आसपास रहते हैं, दे आर स्टिल शूलेस, उनके पास कोई भी शूज़ नहीं है।
My acquaintance with the barefoot rag pickers, मतलब मेरा कॉन्टैक्ट, एक्वेंटेंस होता है, my contact with the barefoot rag pickers leads me to Seemapuri. ठीक है, तो बेसिकली जो रैग पिकिंग का कल्चर है सबसे ज़्यादा सीमापुरी में है, वेरी बैकवर्ड एरिया है, स्लमी एरिया है और काफ़ी लोग यहाँ पे स्ट्रगल करते हैं एवरी डे कि वो एक वक्त के जो खाना है उनको मिल जाए। A place on the periphery of Delhi yet miles away from it metaphorically. अब देखो वो कह रहे हैं कि बेसिकली दिल्ली के बॉर्डर्स पर है but yet miles away from it, मतलब Delhi is the capital of the country, तो दिल्ली के लोगों का जो लाइफस्टाइल है और जो सीमापुरी है मतलब वो टोटली एकदम से ऑपोजिट है। ठीक है, कहने को तो वो दिल्ली में है बट अगर मेटाफोरिकली बात करें तो उससे काफ़ी काफ़ी दूर है। There is a huge gap between the two places. Those who live here are squatters, मतलब travelers who come from Bangladesh back in 1971। जो 1971 के वॉर के टाइम बांग्लादेश से जो लोग इंडिया में आए थे, ठीक है, तो बेसिकली वो यहाँ पे सेटल होने लगे और ये वाला एरिया डेवलप हो गया। Sahib's families among them. Seemapuri was then a wilderness, it is still but it is no longer empty. तो पहले पहले सीमापुरी बिल्कुल खाली एरिया था, ठीक है, एकदम से बंजर एरिया होता है ना, उसको वाइल्डरनेस कहते हैं, बिल्कुल खाली एरिया, अनडेवलप्ड एरिया। तो अभी भी वो अनडेवलप्ड ही है बट अब यहाँ पे काफ़ी लोग रह रहे हैं। In structures of mud with roofs of tin and tarpaulin, मतलब कच्चा हाउस है वहाँ पे, devoid of sewage, drainage, running water and live 10,000 rag pickers. ना पानी आता है, ना कोई ड्रेनेज सिस्टम है, कुछ भी नहीं है और वहाँ पे 10,000 रैग पिकर्स रह रहे हैं। They have lived here for more than 30 years without an identity, without permits, but with ration cards that can get their names on voters list and enable them to buy grain. Food is more important for survival than an identity. तो उनके पास कोई भी आइडेंटिटी नहीं है, दे हैव नो आइडेंटिटी। हाँ, राशन कार्ड में उनका नाम है जहाँ पे उनको थोड़ा सस्ते में खाना मिल जाता है, बट उनके लिए आइडेंटिटी कार्ड, मतलब जैसे अब आधार कार्ड है या कोई भी पैन कार्ड है या मतलब कोई भी identity proof is not important. उनके लिए इंपॉर्टेंट क्या है? खाना। आइडेंटिटी उनके लिए मैटर ही नहीं करती, ऑफिशियल डॉक्यूमेंट उनके लिए मैटर ही नहीं करता, क्योंकि वो हर दिन स्ट्रगल कर रहे हैं कि जस्ट वो उनको खाना मिल जाए। They should continue their livelihood. If at the end of the day we can feed our families and go to bed without an aching stomach, we would rather live here than in the fields that gave us no grain, say a woman in tattered sari when I ask them why they left their beautiful land of green fields and rivers. तो वो पूछती है, वो एक वुमन से पूछती है जिसने टैटर्ड मतलब फटी हुई पुरानी साड़ी पहनी होती है, वो उस वुमन से पूछती है कि तुमने इतना, तुम्हारे फील्ड्स थे, इतना लैंड था बांग्लादेश में, वो तुम छोड़ के यहाँ पे क्यों आए हो? तो वो बताती है कि अगर पूरे दिन में रैग पिकिंग करने पर हमें एक वक्त का खाना मिल जाए और हमें विदाउट स्टमक एक, विदाउट पेट दर्द, विदाउट मतलब हंगर अगर हमें सोना मिल जाए कि आराम से सो पाएँ कि हमने एक वक्त का खाना खा लिया, तो वो कहती है ये लाइफ बहुत बेटर है एज कंपेयर टू वहाँ रहना बांग्लादेश में, ऐसी फील्ड्स में काम करना जहाँ से हमें कोई ग्रेन कोई प्रॉफिट नहीं मिल रहा है। Whenever they find home food they pitch their tents that become transit home. Transit homes होता है टेम्पररी होम्स।
तो इनका कोई परमानेंट होम नहीं है। जहाँ पे भी इनको खाना मिलना शुरू हो जाता है, जहाँ पे भी इनकी लाइवलीहुड चलने शुरू हो जाती है, यही वहीं अपना टेंट डाल के ये रहने लगते हैं। Children grow up in them becoming partners in survival. तो अब यहाँ पे छोटे बच्चे बचपन से ही पेरेंट्स को जो है अकम्पेनी करते हैं for earning money. And survival in Seemapuri means rag picking. तो जितने भी लोग सीमापुरी में सर्वाइव कर रहे हैं उनका एक ही इनकम सोर्स है, दैट इज रैग पिकिंग, कूड़े में से चीज़ें ढूंढना। Through the years it has acquired the proportions of fine art. मतलब अब ये लोग इसमें एक्सपर्ट हो गए हैं, दे हैव बिकम एक्सपर्ट कि कैसे चीज़ों को सॉर्ट आउट करना है, कैसे क्लासीफाई करना है, कैसे सेपरेट करना है, कौन-कौन सी चीज़ें यूजफुल हैं, कौन-कौन सी चीज़ें आगे जाके ये रीडिज़ाइन कर सकते हैं या कहीं बेच सकते हैं। तो ये इस आर्ट में जो है काफ़ी ज़्यादा जो है सक्सेसफुल हो चुके हैं। Garbage to them is gold. जैसे नॉर्मल इंसान के लिए गोल्ड की वैल्यू होती है, वैसे उनके लिए गार्बेज गोल्ड है, क्योंकि उनका जो लाइवलीहुड है वो उसी गार्बेज पे बेस्ड है। It is their daily bread, a roof over their heads, even if it is a leaking roof. तो कहते हैं उनके लिए डेली ब्रेड है, एक रूफ है उनके, अ, हेड के ऊपर due to this garbage, even वो लीकिंग है। लीकिंग का आपको यहाँ पे मतलब वो यही कहना चाह रहे हैं कि ऐसा रूफ, ठीक है, जहाँ से मतलब बारिश में भी पानी आ रहा है, मतलब बहुत ही पुअर कंडीशन का हाउस है, बट स्टिल उनके पास रूफ है due to this garbage. But for a child it is even more. I sometimes find a rupee, even a 10 rupee note, Sahib says, his eyes lightening up. तो साहिब बड़ा खुश होकर सुनाता है नरेटर को कि कभी-कभी मुझे 1 रुपी मिल जाता है गा-, गार्बेज से, और कभी-कभी मुझे इवन 10 रुपीज़ का नोट भी मिल जाता है। When you can find a silver coin in a heap of garbage, you don't stop scrounging, for there is hope of finding more. तो सिल्वर कॉइन का यहाँ पे मतलब है सम अमाउंट ऑफ मनी। तो वो कहते हैं कि जब इन बच्चों को कभी-कभी 10 रुपए मिल जाते हैं, 1 रुपया मिल जाता है, तो इनमें होप आ जाती है कि शायद हमें और भी कुछ मिल सकता है। तभी ये क्या करते हैं, स्क्राउंजिंग, सर्च करते रहते हैं। It seems that for children, very important line है, garbage has a different meaning from what it means to their parents, because children are very immature. ठीक है, अब वो बिल्कुल बच्चे हैं, उनको नहीं, अ, सारी चीज़ों की समझ है, तो उनके लिए जो गार्बेज का मीनिंग है वो काफ़ी डिफरेंट है as compare to their parents. For the children it is wrapped in wonder, for the elders it is a means of survival. बच्चों के लिए तो क्यूरियोसिटी है कि हमें कुछ मिल जाए, कोई यूजफुल चीज़ मिल जाए, ठीक है, या कभी कोई 10 रुपी नोट मिल जाए, 1 रुपी कॉइन मिल जाए, तो उनके लिए तो ये रैप्ड इन वंडर्स है कि देखते हैं क्या मिलता है हमें गार्बेज से। बट पेरेंट्स के लिए गार्बेज का बहुत डिफरेंट मीनिंग है, उनके लिए ये सोर्स ऑफ सर्वाइवल है। One morning I see Sahib standing by the fenced gate of the neighborhood club watching young men, two young men dressed in white playing tennis. तो एक बार वो देखती है कि साहिब बड़े ध्यान से एक टेनिस मैच को देख रहा होता है by standing outside the fence. I like the game, he hums. Hums होता है स्पीक्स वेरी स्लोली. वो कहता है कि मुझे गेम पसंद है। Content to watch it standing beside behind the fence. But वो सेटिस्फाइड है, उसको पता है कि वो कभी टेनिस नहीं खेल पाएगा, बट वो इसमें भी सेटिस्फाइड है कि वो दूर खड़े होकर इस गेम को देख सकता है। I go inside when no one is around, he admits the gatekeeper lets me use the swing. तो देखो उसकी छोटी-छोटी कितनी ज़्यादा डिजायर्स है। तो वो कहता है कि जब कोई नहीं होता मैं चुपके से अंदर चला जाता हूँ, टेनिस कोर्ट में चले जाता हूँ और वहाँ पे एक स्विंग है और गेटकीपर मुझे स्विंग यूज़ करने देता है।
Sahib too is wearing tennis shoes that look strange over his discolored shirt and shorts. Someone gave them to me, he says in a manner of an explanation. तो अब साहिब ने भी शूज़ पहने हैं, ऑब्वियसली उसके साइज़ के तो नहीं होंगे। अगर हमें कोई, आ, मतलब अगर उसको किसी ने भी शूज़ दिए होंगे तो ऑब्वियसली उन्होंने अपने शूज़ दे दिए होंगे अपने साइज़ के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो वो साइज़ भी मैच नहीं कर रहा, कोई कलर भी मैच नहीं कर रहा, और साहिब बताता है, एक्सप्लेनेशन देता है कि मुझे किसी ने शूज़ दिए थे। The fact that they are discarded shoes of some rich boy who perhaps refused to wear them because of a hole in one of them does not bother him. तो वो बता रही है, वो अज्यूम कर रही है कि किसी रिच बॉय के ये शूज़ होंगे जिसने पहनने से मना कर दिए होंगे क्योंकि उस शूज़ में एक होल था, ठीक है। बट वो कह रही है साहिब को इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है because वो बेयर फुट घूमता, तो उसके लिए even hole with a shoe is very very, uh, useful. For one who has walked barefoot, even shoes with the hole is a dream come true. तो मतलब जिसने पूरी लाइफ बेयरफुट जो चला उसके लिए shoes with the hole is also dream come true. But the game he is watching so intently is out of his reach. But वो जो गेम इतने ध्यान से देख रहा है वो उसके आउट ऑफ रीच है। Being a rag picker he can never play tennis. This morning Sahib is on his way to the milk booth. In his hand is a steel canister. तो अब वो एक दिन देखती है कि साहिब के हाथ में स्टील का कैनिस्टर होता है और वो मिल्क बूथ की तरफ जा रहा होता है। I now work in a tea stall down the road, he says pointing in the distance. तो वो नरेटर को बताता है कि अब मैं क्या कर रहा हूँ, आजकल मैं टी स्टॉल में काम कर रहा हूँ। I am paid eight hundred rupees and all my meals. तो बताता है कि मुझे महीने के एट हंड्रेड रुपीज़ मिलते हैं और सारा खाना मिलता है। Does he like the job, I ask. His face I see has lost the care for carefree look. तो वो पूछती है कि इसको ये जॉब पसंद भी है या नहीं, क्योंकि वो जब साहिब को देखती है जो केयर फ्री लुक थी, जब वो रैक पिकिंग करता था, ठीक है, तब वो अपना ओन मास्टर था, अपनी मर्जी का मालिक था, ठीक है, आराम से पूरे दिन घूमता था, कुछ कुछ चीज़ें ढूंढता था, अ, फ्रॉम the garbage, ठीक है। बट अब उसकी वो जो केयर फ्री लुक थी वो जा चुकी है क्योंकि वो किसी के अंडर अब जॉब कर रहा है। The steel canister seems heavier than the plastic bag he would carry so light over his shoulder. तो यहाँ पे मतलब वेट की बात नहीं हो रही है, ठीक है, यहाँ पे एक्चुअल इसका डीप मीनिंग कुछ और है। इसका मीनिंग ये है कि जो स्टील कैनिस्टर उसने पकड़ा है वो काफ़ी भारी दिख रहा है उसके ऊपर एज कंपेयर टू वो जो प्लास्टिक बैग पकड़ता था। तो बेशक प्लास्टिक बैग भी भारी होगा बट वो हमेशा उसको लाइट फील होता था। क्यों? क्योंकि वो अपना खुद का मास्टर था, ठीक है, वो किसी के अंडर काम नहीं करता था, वो केयर फ्री था, वो फिर भी खुश था। बट अब क्या हो रहा है, उसका जो स्टील कैनिस्टर है वो किसी और के लिए काम कर रहा है, वो बर्डनड फील कर रहा है। The bag was his, the canister belongs to the man who owns the shop. तो वो जो बैग था वो उसका खुद का था, बट अब ये जो कैनिस्टर इसने उठाया है ये उस पर्सन का है जिसके अंडर वो काम कर रहा है। Sahib is no longer his own master. तो वेरी इंपॉर्टेंट लाइन कि अब साहिब अपना ओन मास्टर नहीं है जैसे वो रैग पिकिंग करता था उस टाइम था।
So that was a very beautiful story, heart touching story. और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको पार्ट टू करके लॉस्ट स्प्रिंग चैप्टर खत्म करवा दूंगा, जिसमें मुकेश की स्टोरी पढ़ेंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ गई, lost spring part 1 समझ आ गया, तो जल्दी से लाइक कर दो। डाउट है किसी लाइन में, कोई चीज़ नहीं समझ आई है तो कमेंट सेक्शन में लिख दो। एंड गाइज अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe my channel easy learning with HIMAAL and press the bell icon too. और आप मेरा सोशल मीडिया चैनल्स भी ज्वाइन कर सकते हो, Telegram चैनल, Instagram पे फॉलो कर लो। और you can also send your doubts to my email ID, इनके लिंक्स भी हैं जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे। So thank you guys, have a nice day.